हेलो दोस्तों, फिर से एक बार आप लोगों को स्वागत है jpsc विद अमन में। जैसे कि आप लोगों को पता है कि झारखंड का जो jpsc का एग्ज़ाम है, उनमें से आपका झारखंड का जो झारखंड जी के यानी बुझिए झारखंड बोलिए, उसका सिलेबस हम आप लोगों को बता दिए। अब हम फर्स्ट क्लास लेने जा रहे हैं जो आप लोगों के सिलेबस के अनुसार ही होगा। पहला टॉपिक ही था झारखंड के इतिहास, जो आठ प्रश्न पूछेगा। चलिए उसको हम डील करते हैं, ठीक है। चलिए, झारखंड के इतिहास का स्रोत जो होता है ना, दो भागों में बांटा गया, एक साहित्यिक स्रोत, दूसरा है पुरातात्विक स्रोत, ठीक है। झारखंड के इतिहास की जानकारी उपरोक्त दोनों स्रोतों से प्राप्त होता है। दोनों स्रोत को पढ़िएगा तो आपको झारखंड के इतिहास पता चल जाएगा, ठीक है। पहले देखेंगे साहित्यिक स्रोत। देखिए, साहित्यिक स्रोत में मुख्य रूप से धार्मिक साहित्य, गैर धार्मिक साहित्य और लैंगिक साहित्य आते हैं, ठीक है। ये तीन पॉइंट आते हैं। और धार्मिक साहित्य के मुख्य रूप से वेद, ब्राह्मण्य, आकर आकरणीय ग्रंथ, महाकाव्य, महाभारत, भागवत पुराण आदि आते हैं। तो ये सब ग्रंथ का नाम आप लोगों को याद रखना है जो आपका साहित्य स्रोत के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। इन ग्रंथों से झारखंड की इतिहास की जानकारी मिलती है। इतने सारे ग्रंथ से किसकी जानकारी मिलती है? तो इतिहास, झारखंड के इतिहास की जानकारी मिलती है। अथर्ववेद में झारखंड को वात्य प्रदेश कहा गया, याद रखिएगा। अथर्ववेद में झारखंड को किस नाम से पुकारा जाता था? तो वात्य प्रदेश। जबकि ऐतरेय ब्राह्मण में सर्वप्रथम झारखंड प्रदेश की जानकारी मिलती है। तो सबसे पहले झारखंड प्रदेश की जानकारी कहाँ मिलता है? तो ऐतरेय ब्राह्मण में मिलती है, जिसमें चेरो जनजाति की जानकारी मिलती है। जिसमें किस जनजाति की जनजाति जानकारी मिलती है? तो चेरो जनजाति की भी जानकारी <clears throat> मिलती है। और अथर्ववेद में ही अंग, वंश और पुंड्र की चर्चा की गई है। इसमें पुंड्र झारखंड के लिए आया हुआ शब्द, पुंड्र शब्द जो होता है वो किसके लिए आया है? झारखंड के लिए शब्द आया हुआ है, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखना है, ठीक है। अब देखेंगे नेक्स्ट, देखिए इसी में कि वायु पुराण में झारखंड की जानकारी मिलती है, ठीक है। और इसमें वायु पुराण में मुरुंड शब्द आया था। वायु पुराण में किस शब्द से जाना जाता था? तो मुरुंड। जबकि विष्णु पुराण में मुंड और पौंड्रिक शब्द से झारखंड के लिए, मतलब झारखंड के लिए बोला गया था। और जबकि महाभारत में पुंडरीक का कर्क खंड शब्द आया, जबकि भागवत पुराण में कटिक प्रदेश के लिए आया हुआ शब्द। इतना सारा नाम था जो झारखंड का किस किस पुराण में, किस किस वेद में, कि महाभारत में, ये सारे पॉइंट बाय पॉइंट आप लोगों को ये याद रख लेना, क्योंकि आप झारखंड से एग्जाम लिख रहे हैं, झारखंड jpsc prelims दे रहे हैं, तो इससे क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट रहता है, ठीक है। आगे देखिए गैर धार्मिक साहित्य। गैर धार्मिक साहित्य में मुख्य रूप से कौटिल्य का अर्थशास्त्र में कुकुट प्रदेश, ठीक है, कुकु कुकुट प्रदेश के नाम से जाना जाता है।
झारखंड के लिए शब्द आया मतलब झारखंड को ही बुलाया गया। इसके अलावा विदेशी स्रोत में मुख्य रूप से फायान जो थे और हेवेनसांग थे के विवरण में झारखंड की जानकारी मिलती है। और फायान झारखंड को कुकुट लॉर्ड कहता था। झारखंड को फयान जो था एक चीनी यात्री थे। फयान कौन थे? एक चीनी यात्री थे जो झारखंड को कुकुट लॉर्ड कहता है। जबकि हेनसांग के वितरण में भी झारखंड के लिए एक शब्द लाया गया था जो था लो ना सु फलाना, लो ना सु फलाना शब्द से हेनसांग इसको पुकारते थे। किसको? झारखंड को, ठीक है। और मध्यकाल के साहित्य में भी झारखंड की चर्चा की गई थी, खास करके मलिक मोहम्मद जायसी ने अपनी पुस्तक पद्मावत में झारखंड की चर्चा की थी। और जबकि अकबर काल में साहित्य में मुख्य रूप से अकबरनामा में, इसके अलावे तजेक तुजेक जहांगीर में झारखंड को खोखरा प्रदेश कहा गया था। तो कहाँ कहाँ झारखंड को किस नाम से पुकारा गया है सब हम एक एक करके आप लोगों को बताते जा रहे हैं, ठीक है। आगे देखिए, आधुनिक काल में इतिहासकारों ने भी साहित्य में झारखंड प्रदेश का भी, यहाँ की संस्कृति की भी चर्चा की थी। यहाँ की जो संस्कृति है उसका भी चर्चा किया गया। इसके अलावा झारखंडी साहित्य जहाँ पर भाषा, सदनों के लोकगीत, झारखंड से इतिहास प्रकाश सब का उपयोग किया गया। पुरातात्विक प्रदेश में आप देख सकते हैं झारखंड के इतिहास की जानकारी पुरातात्विक स्रोत से भी मिलती है, ठीक है। इसके अंतर्गत अभिलेख, मुद्रा, सिक्का, हवन, मोहर, मोतियाँ, भवन, स्मारक मतलब मूर्ति, सभी चीज़ मिलता है। ये आपका पुरातात्विक प्रदेश मतलब साहित्यिक स्रोत के बाद पुरातात्विक प्रदेश के बात करेंगे। पुरातात्विक स्रोत में सबसे महत्वपूर्ण अभिलेख होता है। अभिलेख तांबे और पत्थरों का होता है। अभिलेख किस प्रकार का होता था? तांबों और, और पत्थर का होता था, ठीक है। और भारतीय इतिहास में अशोक के अभिलेख में सर्वाधिक लोकप्रिय हुआ था। उस उसने करीब पचास शिलालेख जारी किए थे। तो कितना शिलालेख जारी करते हैं? तो पचास। और अशोक के शिलालेख में नंबर दो में झारखंड के क्षेत्र के, के जनजातियों की जानकारी मिलती है, जिसमें जनजातियों को जनजातियों को धर्म की जानकारी दी जाती है। किसकी जानकारी दी जाती है? धर्म की। और इसी प्रकार अशोक के शिलालेख तेरह में, ठीक है, अशोक के शिलालेख तेरह में झारखंड को आठवीं प्रदेश कहा गया। तो इस तरह से नाम रखा जाता है झारखंड का हर एक में, ठीक है। और सिंहभूम से एक तामपत्र मिला जिसमें यहाँ जानकारी मिलती है कि विक्रमादित्य और प्रचंदादित्य ने बिहार का आक्रमण करके महाराज धीराज की उपाधि धारण कर लेता था। महाराजा धीराज की उपाधि भी क्या कर लेता, ग्रहण कर लेता है। और बिहार का वह क्षेत्र झारखंड प्रदेश था। बिहार का वह क्षेत्र कौन सा था? झारखंड। ये पूरा इतिहास बताते जा रहे हैं, ठीक है, पॉइंट बाय पॉइंट। इसी प्रकार से हजारीबाग जिले के दूध पानी नामक स्थान से एक अभिलेख प्राप्त होता है, यानी बर, बर, बराकर नदी, ठीक है, जिसमें झारखंड की चर्चा मिलती है। और यहाँ अभिलेख लगभग आठवीं शताब्दी के आसपास की गई। और इसी प्रकार आठ तेरहवीं शताब्दी की एक त्रमपट अभिलेख में पहली बार छोटा नागपुर झारखंड शब्द आया था। तो पहली बार किस शब्द आया था? छोटा नागपुर शब्द आया था। और अशोक के अभिलेखों से यह भी जानकारी मिलती है कि झारखंड उसके अधिपत्य के अंतर्गत था, मतलब झारखंड जो भी था ना अशोक के अंतर्गत भी था, ठीक है। और इटखोरी से पूर्व मध्यकालीन शासक महेंद्रपाल का शिलालेख प्राप्त होता है। धनबाद में गोविंदपुर के एक शिलालेख प्राप्त होता है। इसके अलावा पलामू में गहरवाल राजाओं के शिलालेख प्राप्त होता है। तो इसी प्रकार से गुमला जिला में घाघरा नामक स्थान पर हापामुनि की मंदिर से जी शिलालेख प्राप्त होता है। तो ये शिलालेख प्राप्त होता है इस जहाँ का जिस शासक का था उससे पता चलता है कि उस समय उस जहाँ जहाँ जो प्लेस था वो उस शासक के अधीन में था। इतिहास में इतिहास को कैसे याद किया हम लोग पहचान सकते थे, ये पहचानने का तरीका शिलालेख था, जिससे झारखंड के इतिहास की जानकारी मिलती है, ठीक है। प्राथमिक स्रोतों में झारखंड से कुछ सिक्के और मुद्राएं प्राप्त हुई, ठीक है। झारखंड का प्राथमिक स्रोत से सिक्का और मुद्रा प्राप्त होता है जिसमें झारखंड की जानकारी मिलती है। रांची में कुपासिन सिक्का, अब शिलालेख के बाद सिक्का भी पता, देखो कुपासिन सिक्का कहाँ से मिलता है? तो रांची से मिलता है, जिससे स्पष्ट होता है कि झारखंड के साथ व्यापार और वाणिज्य भी चल रहा था, ठीक है। झारखंड में व्यापार भी चलता था, वाणिज्य भी चलता था। और सिंहभूम जिले से रोमन सिक्के मिले, जिससे जानकारी मिलती है कि प्रथम शताब्दी में झारखंड के साथ भी विदेशों का व्यापार चल रहा था, ठीक है, विदेशों का भी व्यापार चल रहा था। जबकि चाईबासा से इंडोनेशिया के सिक्का प्राप्त हुआ, इंडो सीथियन सिक्का प्राप्त हुआ, सॉरी। तो जिससे स्पष्ट होता है कि झारखंड के साथ भी व्यापार वाणिज्य चल रहा था। और कुछ आहत सिक्के भी मिले, ये सिक्के रांची जिले से भी मिले, जो झारखंड के इतिहास की जानकारी। देखो इतिहास की जानकारी दो ही तीन ही चीज़ से पता चलता है, या तो शिलालेख से, या तो मूर्ति उर्ति, या तो खंड, या तो कृषि से, या तो सिक्का से पता चलता है कि कहाँ कहाँ का आदमी आके झारखंड में वाणिज्य किया, कहाँ कहाँ व्यापार किया। तो ये सब चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना और कौन सिक्का कहाँ से प्राप्त हुआ वो चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखना है। जिस तरह देखिए कि रांची से कुपासनीय सिक्का ये इंपॉर्टेंट हो गया आपके लिए, और सिंहभूम से रोमन सिक्का आपके लिए इम्पोर्टेंट हो गया, और, और, और चाईबासा से इंथोसीथियन सिक्का, ये सब आप लोगों को याद रखना, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट, झारखंड की इतिहास की जानकारी जो है सिक्के के अलावा मूर्तियों से भी मिलता है। देखो सिक्का के साथ साथ मूर्तियों से मिलता है। आप देख लीजिए मूर्ति कहाँ कहाँ से प्राप्त होता है। झारखंड राज्य के विभिन्न जिलों से भी मूर्तियाँ प्राप्त है, जिसमें झारखंड के समाज और संस्कृति की जानकारी मिलती है, झारखंड में किस प्रकार के समाज चलता था। हजारीबाग जिला टुमटुमा नामक स्थान पर पाल काली मूर्ति प्राप्त होती है, यानी पाल वंश का, और शिव शिवलिंग प्राप्त होता है। तो इसी इसी प्रकार सिंहभूम जिले के वे वेणु सागर से हिंदू धर्म और जैन धर्म की देवी देवताएं मूर्तियां प्राप्त होती है। तो यहाँ से जैन तीर्थक मूर्तियां भी प्राप्त हुई जो संभवतः सातवीं आठवीं शताब्दी के हैं। तो इसके अलावा वेणु सागर में किला प्राप्त होता है।
फिर पलामू जिला के करुआ ग्राम से एक बौद्ध स्तूप प्राप्त, स्तूप मतलब मूर्ति प्राप्त होता है। रांची जिले के खूंटी से एक बौद्ध विहार किला प्राप्त होता है और हाल ही में हजारीबाग जिले से सूरजकुंड और बोहनपुर में बौद्ध मूर्तियां प्राप्त होती है। तो झारखंड के इतिहास के एक अन्य स्रोत स्मारक और भवन भी है। झारखंड में के चतरा जिला में देखेंगे तो प्रतापपुर और मुगल कालीन एक किला प्राप्त है, जिससे कि कुंपा का किला कहा जाता है ना। हंटरगंज में देखेंगे तो कोलुआ पहाड़ से बौद्ध धर्म, जैन धर्म, हिंदू धर्म की मूर्तियां प्राप्त हुई है। इसके अलावा मुगल कालीन दुर्गा यानी कि किला किला प्राप्त हुआ है। इसी प्रकार से पारसनाथ की पहाड़ी से जैन के तीर्थकों की मूर्तियां और मंदिर मंदिर के अवशेष प्राप्त हुए हैं। इसके अलावा पलामू पलामू से चेरो वंश का पुरान किला और मूर्तियां प्राप्त हुई है। इसी प्रकार से बारहवीं शताब्दी की चंदवा टोरी में अगर तारा मंदिर मिला है, जो झारखंड के इतिहास का धरोहर है है ना। इसी तरह से देखिए झारखंड के इतिहास का एक प्रमुख स्रोत चित्रकला भी था, चित्रकला और शैल चित्र भी था, जो उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में हजारीबाग जिले के बड़का गांव के पास इसको चित्र का प्रमाण मिला, ठीक है। और जो प्रागैतिहासिक मानव द्वारा चट्टान पर बनाया गया एक चित्र है। यह चित्र शिकार करने का चित्र बना हुआ है। पलामू जिले के भवा भवनाथपुर से चट्टानों का दुर्लभ चित्र प्राप्त हुआ, जिसमें शिकार करने का चित्र बना हुआ है। अभी हाल में ही सिमडेगा से आदि मानव के समक्ष प्राप्त हुए। सिमडेगा के को कोलेबीरा और वीरू से आदि मानव के द्वारा बनाए गए शैलचित्र प्राप्त हुए। ये सभी ये सभी स्रोत झारखंड के इतिहास के लिखने और जानने की सहायता प्रदान करते थे। प्रमुख पुरातात्विक स्थल देखिए हजारीबाग के इसको से क्या मिला, तो पहाड़ी पर आदि मानव द्वारा निर्मित चित्र और चित्रशला चित्र और शैल चित्र मिला, ठीक है। गढ़मा और पलामू भवनाथपुर से क्या मिला, यहाँ से प्रागैतिहासिक काल का शिकार करते हुए शैल चित्र और प्राकृतिक गुफा मिला का प्रमाण मिला। पलामू से क्या मिला था, पाषाण कालीन उपकरण यानी हथियार मिला। सिंहभूम से बाना घाट, यहाँ से यहाँ से नौ पाषाण काल का पत्थर और मृदभांड प्राप्त होता है। सिंहभूम यानी बारूडी से कुल्हाड़ी, मृतभांड, मृतभांड मतलब घड़ा होता है, और पत्थर रिंग सब प्राप्त होता है। नामकुम यानी रांची से तांबा लोहे का औजार प्राप्त होता है, वान फलक मिलता है, धनुष मिलता है, ये सब मिल प्राप्त होता है वहाँ से, ठीक है। हजारीबाग से बड़का बा, बारगंडा से आपको तांबे की खान प्राप्त होता है। दुम्मा दुमदुमा से पालकालीन मूर्तियाँ प्राप्त होती हैं। खुर खुरगा खुरगागढ़ से यहाँ से आपको चौदहवीं शताब्दी की मिट्टी के बर्तन और मंदिर अवशेष प्राप्त होते हैं। प्रतापपुर से देख लीजिए मुगल कालीन कुंपा किला प्राप्त होता है और कोलुआ पहाड़ प्राप्त होता है।
और लास्ट देखिए आज की क्लास का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कोलुआ पहाड़ चतरा में जो सात-, सातवीं और आठवीं शताब्दी से हिंदू बौद्ध जैन धर्म की जुड़ी मूर्तियां प्राप्त होता है। तो इस तरह से झारखंड के कुछ इतिहास को हम आज वर्णन किए हैं। फिर नेक्स्ट क्लास में आप लोगों को फिर से वर्णन करेंगे। यहीं पर आज के क्लास को यहीं पर रख देते हैं। अगर इस क्लास का पीडीएफ आपको प्राप्त करना है तो जाइए टेलीग्राम पे jpsc with Aman search कीजिए, वहाँ से फ्री में टेलीग्राम पे पीडीएफ भी आप प्राप्त कर सकते हैं। सब सुविधा दे रहे हैं ताकि आप लोग अप्रैल में अच्छा से अच्छा एग्जाम जा सके। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास, तब तक के लिए बाय बाय।